हे गाइस, मेरा नाम pratik jagati एंड आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि नवंबर 2020 एग्जाम से रिलेटेड हमारा कैसा प्रिपरेशन रहना चाहिए। और मैं इस वीडियो में मैं आपको स्पेसिफिकली SFM सब्जेक्ट के बारे में मैं डिस्कस करूंगा कि कम से कम टाइम में, that is within 25 to 30 days के अंदर आप कैसे 100% प्रिपरेशन कर सकते हो SFM के रिगार्डिंग। तो इसके बारे में डिस्कस करने से पहले सबसे पहले मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप सभी ने पढ़ाई चालू कर दिया। बहुत ज़रूरी आपको पढ़ाई अभी चालू कर देना चाहिए, अभी आपको और वेट नहीं करना चाहिए। बिल्कुल भी मत सोचो कि टाइम बहुत है बहुत है बहुत है। और अगर कोई कोई ऐसे भी स्टूडेंट्स है जो ये सोच रहे होंगे कि हमें दो ग्रुप देना चाहिए या एक ग्रुप देना चाहिए, मैं बता रहा हूँ जैसा आपका कैलिबर है, आपकी जितनी कैपेसिटी है, उसके अकॉर्डिंगली आपको डिसाइड करो। अगर आपको लगता है कि दो ग्रुप आपके लिए पॉसिबल है, आप दो ग्रुप का प्रिपरेशन कर सकते हो। अगर आपको लगता है नहीं सिंगल ग्रुप के साथ ही आपको जाना चाहिए, तो आपको सिंगल ग्रुप के साथ जाना चाहिए। पर एक बात का हमेशा ध्यान में रखना, जो भी पढ़ो क्वालिटी के साथ पढ़ो एंड 100% कवरेज करके जाओ। 100% कवरेज करने का मतलब मेरा ये होता है कि आपका स्टडी मटेरियल, जो भी icai का स्टडी मटेरियल है वो पूरा आपका कवर हो रहा है, साथ में आपका प्रैक्टिस मैनुअल, सो ऑब्वियसली जो प्रैक्टिस मैनुअल आपके लिए जो भी मतलब एप्लीकेबल है आपका प्रैक्टिस मैनुअल वो भी आपका कवर होना चाहिए। आरटीपीस आपका कवर होना चाहिए, at least past 3 to 4 years का आरटीपीस आप कवर करोगे एंड साथ में मॉक टेस्ट पेपर भी आप कवर करोगे। तो ये सारा प्रिपरेशन अगर आपका हो जाता है, that means institute का जितना मटेरियल है ये आपको एटलीस्ट 100% कवर करके जाना होगा। कितने स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो RTPs and mock test paper cover करके नहीं जाते, वो ये सोचते हैं कि यार क्या तो आएगा उसमें से, 8 से 10 मार्क का तो क्वेश्चन आने वाला है। पर मैं कहता हूँ कि ईच एंड एवरी पेपर में 5 मार्क्स भी बहुत मैटर करता है, उसकी वजह से कभी कभी आपका पेपर रुक जाता है। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना आप, आपका प्रिपरेशन जो है वो आपका इस तरीके से होना चाहिए कि इंस्टीट्यूट का सारा मटेरियल आपने कवर कर लिया है। ये आपको सबसे पहले ध्यान पे रखना है। अब हम बात करते हैं कि जो हमारा मेन पर्पस था ये वीडियो बनाने का, डेट इज SFM. हम SFM को कैसे प्रिपरेशन करेंगे, यानी जो फर्स्ट ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं या फिर जो बोथ ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, मैं ये स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि आप फर्स्ट ग्रुप के अंदर कैसे प्रिपरेशन करोगे और साथ में SFM के बारे में बात करूंगा। तो सबसे पहले ये ध्यान में रखना, किसी भी एक पार्टिकुलर डे में, यानी आपका जो रेगुलर पढ़ाई आपका स्टार्ट हो रहा है, उस रेगुलर पढ़ाई में आपको कभी भी सिर्फ एक पेपर के साथ नहीं चलना चाहिए, क्योंकि एक पेपर जब हम पढ़ाई करते हैं ना तो हम हार्डली 5 टू 6 आवर्स का ही मतलब क्वालिटेटिव टाइम हम दे पाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना, आप कोशिश करना कि एटलीस्ट आप दो स्लॉट में अपने टाइम को ब्रेक कर दो, मतलब आपका जो पूरा दिन है उसे दो स्लॉट में आपको ब्रेक कर दें, ब्रेक कर देना चाहिए। यानी डेट मीन्स आपका जो एक दिन का 24 आवर्स का डे है ना, आप उसे मान लो वो 2 दिन है आपके लिए, आप उसे 12 आवर्स 12 आवर्स कैसे भी आप ब्रेक करो, आपको ब्रेक कर देना चाहिए। यानी आप ऐसा मान लो कि फर्स्ट हाफ मेरे लिए एक अलग सब्जेक्ट रहेगा एंड सेकंड हाफ मेरे लिए एक अलग सब्जेक्ट रहेगा। तो यानी दो स्लॉट्स में आपको ब्रेक करना चाहिए अपने टाइम को एंड दो स्लॉट्स में आपको पढ़ाई करना चाहिए। हाँ, कोई को 3 स्लॉट्स बना रहे अच्छी बात है, पर एटलीस्ट आपका 2 स्लॉट्स तो होना ही चाहिए। एंड वो 2 स्लॉट्स में अगर मैं बोलूँ कि कोई फर्स्ट ग्रुप का प्रिपरेशन कर रहा है तो उसे क्या करना चाहिए, एक स्लॉट में उसे प्रैक्टिकल करना चाहिए एंड एक स्लॉट में उसे थ्योरी करना चाहिए। जब आप एकदम फ्रेशन अप के साथ, फ्रेश माइंड के साथ आप पढ़ाई करो, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको थ्योरी पेपर ही लेना चाहिए एंड बाकी टाइम में आप प्रैक्टिकल पेपर के साथ जा सकते हो, क्योंकि प्रैक्टिकल पेपर्स हमसे कभी भी पढ़ाई हो जाता है।
तो ये चीज़ का आपको ध्यान में रखना है और कोशिश ये करना है कि जो दो पेपर आपने लिया, ईच पेपर में आप फाइव टू सिक्स आवर्स का टाइम दे रहे हो, यानी आपका overall study time ten to twelve hours का होना चाहिए। तो मॉर्निंग एदर आप मॉर्निंग जल्दी उठो, तीन से चार बजे आपको मॉर्निंग उठना चाहिए। अगर आपको मॉर्निंग उठने का हैबिट नहीं है तो अब रात को तीन बजे तक आप एटलीस्ट पढ़ रहे हो, ये दो में से एक चीज़ आपको करना चाहिए एंड इस तरीके से आपका प्रिपरेशन रहेगा। तो अभी हम बात करने वाले कि SFM सब्जेक्ट जो है ये ऑलरेडी ये इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, अगर आपने कंसेप्चुअली इसे पढ़ा अच्छी तरीके से तो आपको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाला है। तो इस SFM प्रैक्टिकल पेपर को हम किस तरीके से within a short span of time हम कवर कर सकते हैं, हम इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले न्यू कोर्स वाले के बारे में बात करें। न्यू कोर्स वालों सबसे पहले ये बात का ध्यान में रखना, SFM सब्जेक्ट स्टार्ट करने से पहले आपको ये सोचना चाहिए कि SFM में मैं क्या पढ़ूंगा, कितना मेरा क्या क्या चैप्टर्स है मेरा जो मुझे पढ़ना है। आपको दिमाग में यही सोचना है कि मेरे पास सिर्फ फाइव चैप्टर्स हैं, सिर्फ फाइव चैप्टर के बारे में आप सोचना, उसके अलावा दूसरे किसी चैप्टर के बारे में फिलहाल फॉर द टाइमिंग मत सोचो आप, क्योंकि मेरा मानना यह है न्यू सिलेबस में सिर्फ पांच ही ऐसे चैप्टर है जो बड़े चैप्टर है, और वो पांच बड़े चैप्टर अगर आपने कंप्लीट कर लिए ना तो आपने मान लो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आपका कोर्स का कवरेज वहीं कंप्लीट हो जाता है। तो ये पांच चैप्टर के बारे में ही फिलहाल प्लान करो आप, और आपको दिमाग में एनी टाइम ये सोचना चाहिए यार SFM कहाँ टफ है, SFM तो इतना ईजी है, सिर्फ पांच चैप्टर है वो बहुत अच्छी तरीके से हमें कर लेना है, एंड उसके बाद तो बल्ले बल्ले SFM में कोई प्रॉब्लम ही नहीं आपका। एंड मैं कहना चाहता हूँ कि वो पांच चैप्टर क्या क्या, जो बड़े भी है, जो इंटरेस्टिंग भी और जो जिसका वेटेज ऑब्वियसली हाई रहेगा। क्या क्या हो गया वो चैप्टर, जैसे कि फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेक्स चैप्टर हो गया, फिर नेक्स्ट डेरिवेटिव चैप्टर हो गया आपका, फिर नेक्स्ट है सिक्योरिटी एनालिसिस एंड फिर mergers and acquisition and portfolio chapter. ये पांच चैप्टर ही मैं मानता हूँ न्यू सिलेबस के अंदर जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड सबसे बड़े चैप्टर है। ये पांच चैप्टर अगर आपने कवर कर लिए तो डेट मीन्स आपका एंटायरिटी में सेवेंटी टू एट्टी परसेंट का कवरेज हो जाएगा। रेस्ट क्या बचेंगे, छोटे छोटे दो तीन चैप्टर बचेंगे, that is mutual fund, international financial management and उसके अलावा थ्योरी चैप्टर्स बचेंगे, वो भी आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाले। यानी मेनली अगर आपको स्ट्रेस देना चाहिए, अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना चाहिए तो आपको ये पांच चैप्टर देना चाहिए। अब मैं बता दूं कुछ कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, बोलते हैं यार फॉरेक्स टफ है, डेरिवेटिव चैप्टर टफ है, इसे छोड़ देते, छोटे छोटे कर लेते हैं। ऐसी गलती मत करो यार, प्लीज मत करो आप, क्योंकि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है फॉरेक्स, डेरिवेटिव्स, इन सब का ही तो वेटेज रहने वाला है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम इस पे देना चाहिए, क्योंकि बाकी चैप्टर्स तो आपका एक एक दिन में हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मेनली ये फाइव चैप्टर्स ही जिसमें आपको टाइम देना चाहिए। एंड मैं बता दूं अगर अपने तरीके से पढ़ाई किया ना तो SFM के अंदर आप इजीली 80 प्लस तो मिनिमम आराम से स्कोर कर सकते हो। अगर 80 आपको लगता है बहुत ज़्यादा है तो मैं कहता हूँ 70 तो आराम से आ जाएगा आपका, बहुत जनों का 70 आता है आपका, आराम से मिनिमम 70 तो कहीं नहीं गया आपका, और लाने वाले तो 90 प्लस भी लेके आते हैं। तो चलो हम बड़ी बड़ी बातें नहीं करेंगे, हम ये मानते हैं कि 70 टू 80 लाना बहुत ही आसान है, मेरा मानना ये है। और उसके लिए दिमाग में माइंडसेट आपका ये रहना चाहिए कि SFM पढ़ना है, हाँ पढ़ना है, कितना, सिर्फ पांच चैप्टर पढ़ना है, क्या, forex, derivative, security analysis, merger and last में फाइनली पोर्टफोलियो चैप्टर, ये पांच चैप्टर ही मुझे पढ़ना है। तो अभी मैं एक एक करके चैप्टर्स के बारे में डिस्कशन करूंगा कि एक एक चैप्टर्स को हम कितना टाइम दे, क्या करें, कैसे क्या करें, क्या ना करें, हम उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मेरा मानना ये है कि अगर स्टूडेंट्स को कोई चैप्टर स्टार्ट करना है सबसे पहले उसे सबसे पहले मेरा मानना है फॉरेक्स चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए। हाँ, आपको फॉरेक्स चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए सबसे पहले। ये चैप्टर आपको स्टार्ट करना पड़ेगा और ये चैप्टर मैं बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा ईजी है। आप बिलीव करो ये चैप्टर बहुत ज़्यादा ईजी है। अगर आपने ऑलरेडी क्लासेस वगैरह लगा लिया है, सब कुछ कर लिया, आप उसी से रिवाइज करो, मेरा मानना है तीन से चार दिन के अंदर आप फॉरेक्स खत्म कर लोगे। और एक और गुड न्यूज़ मैं आपको देना चाहता हूँ कि अगर मान लो किसी का अभी तक फॉरेक्स चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है, अगर वो पढ़ना चाहता है, तो मेरा एक Android Application है that is Jagati digital education, जो आपको प्ले स्टोर में मिलेगा। आप प्लीज़ जो जो इंटरेस्टेड हो मुझे कमेंट करना, मैं देखूंगा कितने लोग मुझे कमेंट करते हैं। जो जो इंटरेस्टेड है पढ़ने के लिए कमेंट करना। आज प्रोबेबली मेरा मानना है आज आप जब देखोगे वीडियो नाइन्थ हो जाएगा, नौ तारीख हो जाएगा। मैं दस तारीख या ग्यारह तारीख से मैं क्या करूंगा, जो फॉरेक्स का चैप्टर है वो मैं फ्री कर दूंगा, वो मैं फ्री कंटेंट कर दूंगा, यानी कोई भी उस जो चैप्टर से उसे व्यू कर सकता है आराम से। पर वो जो मैं फ्री करूंगा ना, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं करूंगा, मैं मैं तीन से चार दिन के लिए या हार्डली पाँच दिन के लिए ही मैं फ्री करूंगा। यानी उससे क्या होगा, आपके अंदर भी एक डेडलाइन रहेगा कि हाँ मुझे पाँच दिनों के अंदर या चार दिनों के अंदर मुझे खत्म करना है, क्योंकि उसके बाद मुझे वीडियो देखने को नहीं मिलेगा। इससे अच्छा होगा आपका, आप विद इन ए टाइम आप खत्म करोगे। और उसके बाद अगर आपने खत्म कर लिया, अगर आप मेरे साथ बनी रहोगे, आप मेरे अकॉर्डिंगली पढ़ाई करोगे, तो हम आगे डिसीजन लेंगे कि आगे भी मुझे क्या कंटेंट को फ्री कर देना चाहिए, नहीं कर देना चाहिए, वो मैं देखूंगा। पर फिलहाल के लिए हम एक एक चैप्टर के हिसाब से जाएंगे। सबसे पहले फॉरेक्स चैप्टर। फॉरेक्स चैप्टर मेरा मानना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। इवन एक सिंगल फॉर्मूला भी मैं यूज़ नहीं करता हूँ एंटायर SFM में, इवन चाहे वो पोर्टफोलियो चैप्टर ही क्यों ना हो, मैं उसमें भी फॉर्मूला यूज़ नहीं करता। और मेरा मानना है अगर प्रैक्टिकली आप पूरा समझ के जाते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, सबसे पहले मैंने कहा आपको फॉरेन एक्सचेंज, तो फॉरेन एक्सचेंज जो चैप्टर है, ये फॉरेन एक्सचेंज चैप्टर मेरे ख्याल से चार दिनों का आपको मैक्सिमम टाइम देना चाहिए, चार दिनों के अंदर आपको कंप्लीट कर लेना चाहिए। ये फॉरेन एक्सचेंज का पूरा चैप्टर है। इसके अंदर मैं बता रहा हूँ पढ़ोगे क्या, आपको ये पढ़ना है एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन क्या होता है, जैसे कि रुपीज़ और डॉलर, अगर दो कंट्री का बात करें इंडिया और यूएसए का, तो रुपी पर डॉलर में क्या चेंजेस आता है इसके बारे में बात करेंगे, बिडास के बारे में बात करेंगे, और भी कुछ कुछ चीज़ें, पर वो पूरा का पूरा इंटरेस्टिंग है, एंटायरली इंटरेस्टिंग टॉपिक है आपका। फॉरेक्स सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग मुझे लगता है, इसलिए मैं मानता हूं कि फॉरेक्स अगर कोई पढ़ता है सबसे पहले वो पढ़ाई करे, उसे बहुत ही ज़्यादा ईजी लगने वाला है। एंड सबसे पहले अगर आपने फॉरेक्स कर लिया, फॉरेक्स मेरे ख्याल से चार दिन इनफ है, चार दिन के अंदर आप कंप्लीट कर दोगे। फॉरेक्स आपने कंप्लीट कर दिया चार दिनों में। इसके बाद आपको क्या लेना है, डेरिवेटिव्स उठाना है। एंड डेरिवेटिव्स के अंदर ही मैंने जो अपना वीडियो बनाया उसमें मैंने इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट को भी उसके अंदर ही कवर कर दिया। अगर आप डेरिवेटिव्स को पढ़ते हो तो डेरिवेटिव्स आई थिंक पांच दिनों के अंदर आपका खत्म हो जाना चाहिए। हाँ, आपको देना पड़ेगा, रोज का सिक्स आवर्स आपको देना ही है, यानी थ्री पॉइंट फाइव आवर्स के लगभग आपको वीडियो देखना है एंड दो घंटा करीबन आपको रिवाइज करना है, जो आपने देखा उसे आपको रिवाइज करना है। तो फाइव डेज के अंदर आपका डेरिवेटिव्स भी खत्म हो जाएगा। ये खत्म कर लिया आपने, that means forex and derivatives अब नौ दिनों में आप खत्म कर रहे हो। इसके बाद आपको स्टार्ट करना चाहिए सिक्योरिटी एनालिसिस एंड वैल्यूएशन।
सिक्योरिटी एनालिसिस एंड वैल्यूएशन में इक्विटी पार्ट है, बॉन्ड पार्ट है। यहाँ पर सबसे पहले सबसे मेजर रोल प्ले करता है प्रेजेंट वैल्यू का कंसेप्ट। मैंने देखा बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, प्रेजेंट वैल्यू कंसेप्ट को याद कर लेते हैं, वो फैक्टर्स वगैरह को याद कर लेते हैं, जरूरत ही नहीं याद करने का। जैसे हम इंटरेस्ट वगैरह कैलकुलेशन करते हैं ना, अगर मैं आपको सौ रुपया दूंगा, मुझे आपसे टेन परसेंट का ब्याज चाहिए, तो एक साल बाद आप मुझे कितना दोगे, हंड्रेड टेन। तो वैसे हम हंड्रेड टेन के बेसिस में हंड्रेड निकालते हैं। मैं बस आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता, इसलिए मैं आपको सिंपल वे में समझा रहा हूँ कि सिक्योरिटी एनालिसिस एंड वैल्यूएशन बहुत ही सिंपल टॉपिक है। ये टफ क्यों हो जाता है पता है, जब आप फॉर्मूलाज पे जाते हो, आप फॉर्मूलाज ज़्यादा याद करोगे आपको टफ लग जाएगा। अगर आप फॉर्मूलाज के पीछे नहीं भागोगे, आप अंडरस्टैंडिंग के पीछे भागोगे, आपको एंटायरली SFM ईजी लगे। और सिक्योरिटी एनालिसिस एंड वैल्यूएशन मैं कहता हूँ बहुत ही ज़्यादा ईजी है, ये भी आपको ईजी लगने वाला है। एंड हम इसे टाइम देंगे फाइव डेज का, पाँच दिनों के अंदर हम इसे खत्म करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे मर्जर्स एंड एक्विजिशन, जिसके अंदर मैंने इंक्लूड किया कॉर्पोरेट वैल्यूएशन भी, एंड आई थिंक ये थ्री डेज के अंदर कंप्लीट हो जाएगा आपका, कंप्लीट कर दोगे आप थ्री डेज के अंदर। फिर इसके बाद अगर हम बात करें पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी मैं पढ़ाता हूं विदाउट एनी फॉर्मूला, एक सिंगल फॉर्मूला भी मैं यूज़ नहीं करता हूं। हालांकि आप हर जगह देखोगे मैक्सिमम जगह पे आपका फॉर्मूलाज रहता ही है, पर मैं फॉर्मूलाज एक भी यूज़ नहीं करता हूँ। मैं यहाँ पर कोई अपना प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। मैं यहाँ पर बस आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, आप अपने अकॉर्डिंगली पढ़ाई करो। अगर आपका पढ़ाई नहीं करना है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं थोड़ा सा हेल्प करूँ आपका, एंड मेरा कोई पर्पस नहीं यहाँ पर आपको वीडियो सेल करने का। मैं फ्री में कंटेंट रखूंगा तीन चार दिनों के लिए हर एक चैप्टर्स को। अगर आप इंटरेस्टेड रहोगे, मुझे लगेगा बहुत सारे लोग हो आप लोग जो पढ़ना चाहते हो, तो वैसा सिचुएशन में मैं for only for November attempt वालों के लिए, नवंबर अटेम्प्ट वालों के लिए मैं फ्री कर दूंगा फॉर ए स्पेसिफिक पीरियड जित, और आपका ये डेडलाइन रहेगा, उतने डेडलाइन के अंदर आपको एक एक चैप्टर्स कंप्लीट करना है, और वो मैं एक एक करके देखूंगा आपका कैसे परफॉर्मेंस रहा, आप क्या इंटरेस्टेड हो तो उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको एक्सेस देता रहूंगा। एंड आप फ्री ऑफ कॉस्ट आप पूरा पढ़ाई कर पाओगे आराम से। एंड that means मेरा ये मानना है कि अगर आपने ये पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिया, पांच चैप्टर आपका कितना ट्वेंटी वन डेज आपका टोटल लग रहा है, चलो इसमें दो से तीन दिन हम और एड ऑन कर देते हैं, दैट मीन्स हम मानते हैं कि ट्वेंटी फोर डेज आपको लगने वाला है। कितना, पांच बड़े चैप्टर को कंप्लीट करने में। और ध्यान रहे, मैंने पूरा का पूरा एंटायरली पूरा दिन नहीं मांगा आपसे, मैंने आपको बोला एक पार्ट देना आप, एक स्लॉट देना आप, पूरा दिन नहीं चाहिए मुझे आपसे, मुझे आपसे एक स्लॉट चाहिए। ये एक slot that is five to six hours का आपके आपका एक स्लॉट रहेगा रेगुलर का, आपको पाँच से छः घंटा रोज देना है और उसमें ही आपको ये पढ़ना है। तो ये सारा अगर आप पढ़ लोगे ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी फोर डेज मान लेते, इतने दिनों के अंदर अगर आप कवर कर लोगे तो आज मैं बता रहा हूँ नाइन्थ है, चलो आप टेंथ को मेरा वीडियो देख रहे होंगे, नाइन्थ या टेंथ को मेरा वीडियो देख रहे होंगे, तो आई थिंक ये मंथ के एंड में, दैट मीन्स नेक्स्ट मंथ का अगस्त मंथ का फर्स्ट वीक तक आप ये कहोगे यार मेरा SFM तो पूरा ग्रिप में आ ही गया है, क्या बचा उसके बाद तो छोटे छोटे दो तीन चैप्टर्स है प्रैक्टिकल और मिसेलेनियस थ्योरी चैप्टर है, उसके अलावा बचे क्या आपका? यानी अल्टीमेटली नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में आप कहोगे कि आपका SFM पूरा एंटायरली ग्रिप में आ चुका है।
इसके अलावा भी अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए मेरे से, कोई डाउट्स हो, आपने अगर ऑलरेडी कहीं पर पढ़ रखा है, कोई क्वेरी से कोई डाउट्स है, आप मुझे पूछो, मैं डेफिनेटली आपका हेल्प करूंगा। अभी मैं मैं डेफिनेटली आपका हेल्प करूंगा। तो यहाँ पर भी आपको इस तरीके से बस मैं ये चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरीके से पढ़ाई करो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स आप में से क्या करते हो ना, आप लोग ये देखते हो कि नवंबर अभी बहुत दूर है एंड उसके चक्कर में आप सोते हो, वेब सीरीज देखते हो वगैरह वगैरह, जो करना है करते रहते हो, पर आप पढ़ाई सिर्फ नहीं करते हो आप। तो ये गलती प्लीज़ आप मत करो, नहीं तो बहुत सारे लोग जो आपसे आगे निकल जाएंगे और आपका सपना सपना ही रह जाएगा, वो कभी फिर हकीकत नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपका मेहनत ही आपको सपने तक पहुंचा सकता है। ये आप हमेशा ध्यान पे रखना। नींद में देखा हुआ सपना काम नहीं आएगा, जग के मेहनत करोगे ना तो वो आपका वो रियल में सपना है जो आपका हकीकत बनेगा। इसलिए पढ़ाई करना आज से चालू कर दो। मैं रिपीटेडली कहता हूँ पढ़ाई कर लो, जितना आपने पाप किया ना पहले वो सारे धुल जाएंगे जब आप सीए बन जाओगे तब, सारे के सारे। मैं ये मानता हूँ जितना आप पाप करोगे वो सारे के सारे धुल जाएंगे। मैं खुद बता रहा हूँ, मैं बहुत बदमाश था, मुझे लगता था पहले, मतलब मैं बहुत बदमाशी करता था, मैं ऐसा नहीं कि बहुत पढ़ाकू टाइप ऐसा था, पर मेरी भी एक खासियत अच्छा, मेरे में अच्छा एक क्या था, मुझे जैसा लगता है कि जब मेरा पढ़ाई का टाइम आता था ना, मैं सीरियस हो जाता था। आप बिलीव नहीं करोगे, हम लोग दो ब्रदर्स हैं, ठीक है, वो भी बहुत बदमाशी करता था, मैं भी बहुत बदमाशी करता था, पर मेरा एक हैबिट अच्छा क्या था, जब भी एग्जाम्स वगैरह पास आते थे मैं सीरियस हो जाता था, सीरियसली पढ़ लेता था। यानी that means in whole year, पूरे के पूरे बारह महीने में दो या तीन महीना आप बस मेहनत कर लो, आपका सारा इज्जत बच जाएगा एंड लोग आपको फिर पसंद करेंगे, बोले हाँ जैसा भी हो ये अपना परफॉर्मेंस अपना काम तो कर ही लेते हैं। इसलिए आपने जो भी पाप किए हैं, कुछ भी किए, सब कुछ धुल जाएंगे जब आप सीए बन जाओगे। इसलिए कहता हूँ पढ़ाई करो, पढ़ाई पे ध्यान दो। तो that means अगर आप मेरे हिसाब से चलोगे तो ये मंथ आपको क्या करना चाहिए, फर्स्ट ग्रुप वालों आपको क्या करना चाहिए, SFM एक स्लॉट में पढ़ाई करना चाहिए एंड दूसरे स्लॉट में मेरा मानना है आप लॉ लेके बैठो, क्योंकि लॉ थोड़ा सा बड़ा है, लॉ में भी आपको फाइव टू सिक्स आवर्स देना चाहिए। That means आपका ये टारगेट रहना चाहिए कि नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक तक आपके पास लॉ का ग्रिप आ जाए एंड आपका SFM का ग्रिप आ जाए। ये दो का अगर आपका ग्रिप आ जाएगा एंड उसके बाद आपको स्टार्ट करना चाहिए FR एंड Audit, आपका फिर वो चलेगा दो स्लॉट्स में। तो इस तरीके से अगर आप प्रिपरेशन करोगे तो आपका I think fifteenth सितंबर तक या ट्वेंटीथ सितंबर तक आपका ओवरऑल सिलेबस खत्म हो चुका होगा एक बार के लिए। हल्का फुल्का बचा हुआ रहेगा पेंडिंग तो कोई बात नहीं, वो भी हम कवर कर लेंगे। एंड उसके बावजूद भी हमारे पास थर्टी टू फोर्टी डेज का सफिशिएंट टाइम बचेगा। अगर आप सिर्फ वन ग्रुप दे रहे हो तो आपके पास थर्टी टू फोर्टी डेज का सफिशिएंट टाइम बचेगा, जिसके अंदर आप अच्छी तरीके से उसे रिवाइज कर पाओगे। अगर आपको लगता है कुछ कुछ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करना है, वो आप प्रैक्टिस कर पाओगे। हाँ, जब आप पढ़ाई करते हो तो आपको साथ साथ में ये भी ध्यान देना चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन आपको ज़्यादा ट्रिकी लग रहा है, तो आपको उसके लिए अलग से मार्किंग वगैरह करना चाहिए। जो आपको लगता है बहुत ही आसान है उसको आपको साइड कर देना चाहिए। तो ये सारा मार्किंग सिस्टम आपका अभी से ही चालू रहना चाहिए कि आपको कैसे प्रिपरेशन करना है ये सारा चीज़। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट वीक ऑफ अगस्त तक आपका ये पांच बड़े चैप्टर हो जाएंगे, that means आपका सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कवरेज हो गया। इसके बाद अगर हम बात करें क्या बचा हमारा, म्यूचुअल फंड छोटा सा टॉपिक है आपका।
एक से डेढ़ दिन आपका लगेगा, पकड़ लेते दो दिन मैक्सिमम। इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट एक दिन ही लगेगा आपका, खत्म हो जाएगा पूरा, क्योंकि इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट कहीं ना कहीं ये रिलेटेड है फ्रॉम फॉरेक्स से आप कह सकते हो, फॉरेक्स से रिलेटेड ही है, तो ये सिंपल ही लगेगा आपको, इतना ज़्यादा बिल्कुल भी टफ नहीं लगने वाला ये। ये टॉपिक आपको हार्डली दो या तीन दिन लगने वाला है। एंड इसके बाद मिसलेनियस थ्योरी चैप्टर, मेरा मानना है तीन दिन पढ़ लिया ना थ्योरी थ्योरी को अच्छे से मन लगा के, आपका थ्योरी भी कंप्लीट हो जाएगा। यानी डेट मीन्स व्हाट, मुझे ऐसा लग रहा है कि ओवरऑल अगर हम बात करें, हम अगर एक स्लॉट दे फाइव टू सिक्स आवर्स का रेगुलरली, तो हम थर्टी डेज के अंदर, ये हमारा जो ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी डेज के अंदर हम ओवरऑल SFM को खत्म कर सकते हैं। एंड उसके बाद हम आगे प्लान करेंगे हम किस तरीके से रिवीजन करें, क्या करें क्या ना करें। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर आपने ऑलरेडी क्लासेस लगा लिया है, वहीं से पढ़ाई करो, आप पढ़ाई करना चालू कर दो। बस ध्यान रहे आपका स्टडी मटेरियल का जितना कंटेंट है, जितने क्वेश्चन है वो आपके कवर रहने चाहिए। अगर आप न्यू सिलेबस से हो तो भी ओल्ड सिलेबस का प्रैक्टिस मैनुअल आपके लिए एप्लीकेबल है, आपको उसके भी सारे क्वेश्चन आने चाहिए, आपको आरटीपीएस के क्वेश्चंस आने चाहिए, आपको एमटीपीएस के क्वेश्चंस सारे आने चाहिए। ये सारे कवरेज आप करके जाओगे डेफिनेटली आपका सेवेंटी टू एट्टी कहीं नहीं गया, एटलीस्ट सेवेंटी कहीं नहीं गया। और इससे फायदा क्या होगा आपको पता है, अगर आपने SFM में अच्छा स्कोर कर लिया ना, तो आगे जाके आपको पता ही कहीं ना कहीं Audit में कितने बार सिक्सटी भी मिल जाते, कितने बार फोर्टी भी नहीं मिलते, तो कहीं ना कहीं दूसरे सब्जेक्ट का भी सेट ऑफ हो जाएगा आपका, क्योंकि आपने SFM में अच्छा स्कोर कर लिया। और एक बात और एक खास मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप देखना कितने बार क्या होता है कि आपका Audit का पेपर एकदम खराब गया। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैंने सिनेरियो देखा जहाँ पर उनका कोई एक पेपर खराब गया, पर उसके अलावा भी उनका बाकी सारा पेपर इतना अच्छा गया कि उनका एग्रीगेट टू ट्वेंटी फाइव या टू थर्टी हो रहा है। उनका एग्रीगेट मैंने क्या किया टू ट्वेंटी फाइव या थर्टी हो रहा है। रेयरली ऐसा सिचुएशन होता है जहां पर icai उसको रोकता है। icai अगर थर्टी फाइव भी आए ना आपका Audit में या किसी सब्जेक्ट में, icai आपको पास करके निकाल देगा, ये सोचते हुए यार इसका एग्रीगेट तो अच्छा खासा बना ही है। लेकिन आप देखना जिसका एग्रीगेट वन नाइन्टी फाइव या टू हंड्रेड या टू हंड्रेड फाइव टेन के नज़दीक में रहता है ना, वो उसको फील कर देता है, वो उसका ग्रेस नहीं देता है। यानी ग्रेस मार्क आपको कब मिलता है, जब आपका स्कोर अच्छा है, आपका स्कोर टू थर्टी के आसपास है तो आपको ग्रेस मिलता है। और इसीलिए मैं मैंने पिछले वीडियो में भी आपको याद होगा जिस दिन अनाउंसमेंट हुआ था कि एग्जाम्स कैंसिल हो गया, तभी मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर मैंने आपसे कहा था कि जनरली जो आप प्रिपरेशन करते हो, जो भी आपका मान लो कि आपका मतलब आपको जो स्कोर करना है टू थर्टी टू फोर्टी का, आपको ये ध्यान में रखना है कि आपका जो स्कोर है वो एटलीस्ट टू फिफ्टी या टू सिक्सटी तक का होना चाहिए, ना कि टू हंड्रेड का। क्योंकि टू हंड्रेड का अगर आप टारगेट लेके जाओगे तो कभी भी टू हंड्रेड स्कोर नहीं कर पाओगे। आप अगर टू फिफ्टी या टू सिक्सटी का टारगेट लेके जाओगे तो आपका एदर टू फिफ्टी या टू सिक्सटी भी आ जाएगा, और अगर उतना नहीं भी आया तो आपका टू ट्वेंटी टू थर्टी तक आ जाएगा या टू टेन तक आ जाएगा, आप पास हो जाओगे अल्टीमेटली। क्योंकि कहीं ना कहीं अल्टीमेटली हमें लास्टली अगर कुछ ज़्यादा स्कोर हो तो अच्छी बात है, ना मिले तो एटलीस्ट हम पास तो हो जाए, ये हमारे लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए ज़्यादा वक्त आप जाया ना करो। नवंबर बहुत ही पास है, कितने दिन बचे अभी, आई थिंक तीन महीना बीस दिन, यानी हंड्रेड या हंड्रेड टेन डेज तक आपके पास बचा हुआ है। ये दिन ऐसे बीतते हुए दिखेंगे, कोई कोई लोग तो वेब सीरीज में निकाल देंगे देख देख के, ठीक है। तो ऐसा गलती ना करो, आप बेफालतू का भी टाइम वेस्ट करोगे। फाइनली अल्टीमेटली क्या होगा, लास्ट में दो महीना ढाई महीना बचेगा, आप पागल हो जाओगे। फिर आप इधर उधर का बस वो काम चलाओ पढ़ाई करोगे आप, एंड प्रॉब्लम हो जाएगा। क्योंकि आप देखना जहाँ पर भी आप शॉर्टकट लगाते हो, जहाँ पर भी आप काम चलाओ काम करते हो, वो परफेक्ट नहीं होता है। कोई भी काम अगर आपको परफेक्टली करना है तो उस पर आपको टाइम देना होता है, उस पर आपको डेडिकेशन देना होता है। हम टीचर्स भी हम टीचर्स भी डेडिकेटेडली पढ़ते हैं, तभी आपको पढ़ा पाते हैं। ये चीज़ का आप हमेशा ध्यान में रखना। और एक चीज़ ये फैक्ट है, आप जब एज ए स्टूडेंट पढ़ते हो तो आप सीए बनने के लिए पढ़ाई करते हो, और ऐसे स्टूडेंट जब आप सीए बनने के लिए पढ़ाई करते हो तो कहीं ना कहीं आपका इंटेंशन रहता ही नहीं नॉलेज लेने का या अंडरस्टैंडिंग लेने का। आपका इंटेंशन सिर्फ मार्क्स के पीछे रहता है, जिसके चक्कर में आप कभी किसी कंटेंट को प्रॉपर्ली समझ ही नहीं पाते हो और अल्टीमेटली आप स्कोर नहीं कर पाते हो। मैं नहीं कहता सारे स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं, पर बहुत सारे मेजोरिटी स्टूडेंट्स इस तरीके का बिहेव करते हो। तो ऐसा मत सोचो, आप हमेशा ये थॉट रखो कि मुझे अंडरस्टैंडिंग लेना है, मुझे आगे भी तो काम करना है सीए बनने के बाद, मुझे अंडरस्टैंडिंग लेना है। एंड वो थॉट के साथ आप पढ़ाई करो, वो थॉट के साथ आप पढ़ाई करोगे दो फायदा होगा, एक तो आपका अंडरस्टैंडिंग अच्छा होगा, आपका नॉलेज बढ़ेगा, नॉलेज गेन होगा आपका, एंड उसके बाद सीए तो निकालोगे आप, सीए के बाद भी आप राज करोगे, गारंटी। आप सीए बनने के बाद भी आपका अच्छा प्लेसमेंट्स होगा, अगर आप खुद काम करोगे तो आप अच्छा काम कर पाओगे, आई गारंटी आप उसके बाद भी राज करने वाले हो। लेकिन अगर आपने अच्छे से अभी नहीं किया ना, तो वही ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का पैकेज में काम करोगे मंथली, आपका हालत वैसा का वैसा ही रहेगा जो एक नॉन सीए भी कमा लेते हैं। इसलिए अंडरस्टैंडिंग बहुत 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 ही मैटर करता है, खासकर अकाउंट्स में भी इंडेक्स का नॉलेज भी बहुत मैटर करेगा, जिसके बारे में खैर अभी हम बात नहीं करेंगे। इसलिए प्लीज़ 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 आप अभी से पढ़ाई चालू कर दो एंड ज़्यादा वक्त जाया ना करो। मैं इतना प्लीज़ आपसे कह रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है, मैं सीए बन चुका हूँ, मुझे पता है सीए बनने के बाद क्या खुशी मिलता है, पूरे पूरे फैमिली पूरे मोहल्ले को खुशी मिल जाते हैं जो आपके चहेते होते हैं। तो सोचो ना, आपका नाम हो जाएगा, एटलीस्ट मोहल्ले में तो नाम हो ही जाएगा आपका कि आप सीए बन गए हो। और उसके बाद आपको पता है आप एजुकेटेड बंदे में कहलाओगे। यानी आप देखना कितने लोग एमकॉम वगैरह भी किए हुए रहते हैं ना, उसे कहीं ना कहीं आजकल नहीं कहते हैं कि ये पढ़ा लिखा है, पर अगर आप सीए का डिग्री ले लोगे ना तो आपको पढ़ा लिखा का काउंट में लिया जाएगा, यानी आपको इंक्लूड कर लिया जाएगा, पढ़े लिखे लोगों के मतलब अंदर शामिल कर लिया जाएगा आपको। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है सीए का डिग्री फटाफट लो, वक्त जाया ना करो एंड प्लीज़ अच्छी तरीके से पढ़ाई करते जाओ। एंड हाँ, जो कि मैंने आपको बताया SFM के बारे में, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करना मुझे आप कौन कौन इंटरेस्टेड है, एंड उसके अकॉर्डिंगली मैं प्लान करूँगा कि किस तरीके से आपका हम प्रिपरेशन में जो वीडियो वगैरह मैंने जो कहा था आपको मेरे एंड्रॉयड ऐप के बारे में, उसके अकॉर्डिंगली हम सोचेंगे। तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट करना। लेकिन मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ जो हमारा रहेगा उसके लिए अंदर मैं हर चैप्टर्स में डेडलाइन रखूँगा तीन से चार दिन या पाँच दिन का, ताकि आप अगर आपने उसके अंदर ख़त्म कर लिया तो ख़त्म कर लिया, नो एक्सक्यूजेस, मैं कोई एक्सक्यूजेस सुनने वाला नहीं हूँ। अगर आपने ख़त्म कर लिया तो कर लिया, नहीं किया तो आप गए।
तो उस तरीके से हम कुछ प्लान करेंगे ताकि आपका within a short period of time आपका SFM अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाए। तो चलिए हमारे आज की वीडियो में बस इतना ही। तो हम आगे फिर नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किसी दूसरे दूसरे सब्जेक्ट के बारे में। पर फिलहाल अगर आप फर्स्ट ग्रुप दे रहे हो तो आपको क्या करना है, दो ग्रुप, सिर्फ दो, सॉरी एक ग्रुप के अंदर दो सब्जेक्ट्स के बारे में सोचना है, एक थ्योरी पेपर एंड एक प्रैक्टिकल पेपर। हाँ एक और बात बताते तो आपको थ्योरी पेपर्स के अंदर अगर मान लो आप लॉ का सब्जेक्ट आप स्टार्ट कर रहे हो एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेरी रहता है कि सर हम अब पढ़ते तो हैं पर हम पढ़ने के बाद भूल जाते हैं कि क्या हमने पढ़ा था, यार याद ही नहीं रहता, आज पढ़ा दो दिन के बाद ही भूल जाते हैं अगर कोई दूसरा चैप्टर पढ़ लिया तो। इसके लिए सबसे बेस्ट उपाय हम टीचर्स भी फॉलो करते हैं ये चीज़, आप जो पढ़ते हो ना, मान लो आपने एक चैप्टर पढ़ लिया, आप उसे ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लो अपना, यानी अगर आपने डायरेक्टर्स का चैप्टर पढ़ा है, वो डायरेक्टर्स का चैप्टर आपने पूरा एंटायरली पढ़ लिया, उसके बाद आप देख की देखते रहो जो आपका डायरेक्टर्स का सीट जो आपका है नोट्स है, उसे आप देखते हुए रिकॉर्डिंग करो आप अपने लैंग्वेज में, अपने मदर टंग में, हिंदी में करना चाहो, इंग्लिश में करना चाहो, उर्दू वगैरह जो आपको करना है करो ना आप, तो जिसमें आपको करना है आप करो, पर आप रिकॉर्डिंग करो। ये रिकॉर्डिंग का बहुत बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है, मैं बता रहा हूँ, ये सबको पता है पर कोई अप्लाई बहुत कम करते हैं। ऐसा नहीं कि आपके लिए नया चीज़ है, ये आपको पता ही होगा, पर शायद आप अप्लाई नहीं करते हो। आप एक बार अप्लाई तो करके देखो, आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। एंड आप देखोगे कि अगर आपने सारा चैप्टर्स का रिकॉर्डिंग कर लिया ना, आई थिंक हार्डली वो थ्री या फोर आवर्स का रिकॉर्डिंग बनेगा टोटल आपका, या मैक्सिमम फाइव आवर्स का रिकॉर्डिंग बनेगा। आप एग्जाम से पहले दस बार सुन लोगे उस रिकॉर्डिंग को, सारा दिमाग में छप जाएगा आपका, सारा का सारा चैप्टर रिवीजन हो जाएगा। एग्जाम से पहले जो आपको रात मिलेगा, एक दिन का गैप तो मिलेगा ना, तो शाम को जब आप पाँच बजे एग्जाम दे के आओगे ना, उसी रात में आप एक बार पूरा रिकॉर्डिंग सुन के सलटा देना एक बार, और सो जाना। फिर दस ग्यारह बजे सुन लिया पूरा रिकॉर्डिंग, सो जाना। गाना सुनने की जगह रिकॉर्डिंग सुन लेना अपना, उससे बड़ा बेस्ट आपके लिए अच्छा चीज़ और कुछ नहीं होगा। एंड फिर उठ के वापस से रिवाइज करना, देखना कितना फटाफट आपका रिवीजन होगा, क्योंकि आपने अपने वॉइस में रिकॉर्डिंग सुना है, तो इसका बहुत ज़्यादा इफेक्टिवनेस है। ये चीज़ आप फॉलो करो। एंड थोड़े से जो भी निमोनिक्स वगैरह कुछ भी आप शॉर्टकट्स वगैरह बनाते हो वो बनाना जरूरी है, मार्किंग वगैरह करना जरूरी है, वो सारा चीज़ आप करो, वो सारा चीज़ करने का बहुत ज़रूरत है। इन इसीलिए इसी तरीके से आपको लॉ का भी प्रिपरेशन करते जाओ थ्योरी पेपर के अंदर, एंड प्रैक्टिकल पेपर में ध्यान रहे, अंडरस्टैंडिंग पे फोकस करो, ना कि आप कोई कोई भी चीज़ को याद करो। आप फॉर्मूलाज के पीछे मत जाओ, फॉर्मूलाज बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होते हैं। एंड फॉर्मूलाज भी तो किसी ने बनाई है, किस लिए बनाया? ताकि कुछ गधे लोग हैं जिनको समझना नहीं है तो वो फॉर्मूला को याद कर लेंगे। क्यों फॉर्मूलाज याद करना, हमें हर चीज़ समझना है ना, ताकि हमारे लिए फ्यूचर में वो चीज़ बेनिफिटेड हो। तो इस तरीके से आपको पढ़ाई करना है। एंड कोई भी अगर आपको हेल्प की ज़रूरत है SFM के अंदर, अगर आपको किसी भी तरीका का हेल्प चाहिए, आप प्लीज़ मुझे कमेंट करो, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो चलो ठीक है, आज के वीडियो में बस इतना ही। और मैं एक और रिक्वेस्ट करूंगा आपके साथ, अगर आपको मेरा वीडियोस थोड़ा भी पसंद आता है, पसंद आता है तो, नहीं पसंद आता कोई बात नहीं, अगर आपको मेरा वीडियोस पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो, नहीं पसंद आता मत करो लाइक, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर डिसलाइक मत करना, अभी फालतू का डिसलाइक मत मत करना मतलब, लेकिन आप लाइक करो अगर आपको पसंद आता है। एंड प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करो, ताकि बहुत सारे आपके भी जो बिलोंगिंग्स, जो भी आपके सराउंडिंग्स में स्टूडेंट्स हैं उनको भी बेनिफिट मिले, आप उनके साथ भी शेयर करो। एंड सब्सक्राइब तो करना ही आपको, वो तो सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा आपको, करना ही आपको, ताकि हम आगे भी मिल सके ना, एक फ्रेंडशिप बनेगा हमारे बीच में। कैसे बनेगा? जब आप सब्सक्राइब करोगे तभी तो, जब कभी भी मैं आपको बुलाऊंगा तो आप उसके थ्रू नोटिफिकेशन के थ्रू आप मेरे पास आप आओगे ना, तो हम ऐसे ही मिलेंगे थ्रू ऑनलाइन। तो आपको सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है एंड आप इसे प्लीज़ करोगे। तो चलिए बाय बाय।